जय श्री कृष्णा, हमारे चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आम का उपयोग करके हम विविध प्रकार के आचार तो बनाते ही है, तो आज हम उत्तर प्रदेश का मशहूर आम का हींगवाला अचार बनाना सीखेंगे। यह अचार काफ़ी कम मसाले और तेल का उपयोग करके बनाया जाता है और इसे एक बार बनाकर पूरे साल भर तक इसे स्टोर भी कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक अवश्य देखें। अचार बनाने के लिए सबसे पहले मैंने आधा किलो यानी कि 500 ग्राम राजापुरी कच्चे आम को पानी से धोकर कपड़े से पोंछ कर लिया है। अब चाकू की मदद से आम के ऊपर जो ग्रीन छिलका है उसे निकाल देंगे। जब भी आप मार्केट से आम खरीदे तब वो अच्छा सा फ्रेश और कच्चा हो वैसा ही ले। अगर आपके वहाँ आज राजापुरी आम ना मिलते हो तो उसकी जगह पर आप तोतापुरी आम का भी उपयोग कर सकते हैं। अब आम को चॉपिंग बोर्ड के ऊपर रखकर उसे दो हिस्सों में संभाल लेंगे और उसके छोटी साइज़ के टुकड़े करेंगे। आम के बीच में जो गुठली है उसे निकाल दे। गुजराती में एक कहावत है कि जिसका आचार बिगड़ा उनका पूरा साल बिगड़ा। लेकिन ये अचार बनाने की विधि काफ़ी सरल है, तो अगर आप पहली बार बनाओगे तो भी वो काफ़ी टेस्टी और परफेक्ट तैयार होगा। सभी Ingredients के मेज़रमेंट मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। इस तरह से आम के छोटी साइज़ के टुकड़े करके हम उसे कांच के बोल में निकालेंगे। ये अचार में मेथी की दाल या राई का दाल का भी उपयोग नहीं किया जाता, इसलिए कोई स्टूडेंट हो और हॉस्टल में रहते हो तो वो भी इसे बना सकते हैं। आम के टुकड़ों में दो चम्मच जितना नमक डालकर चम्मच की मदद से उसे अच्छे से मिला लेंगे। नमक आम के ऊपर कोट होगा तो आम के अंदर जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो सब सेपरेट होगा और उसका जो खट्टापन है वो भी पहले से कम हो जाएगा। नमक को आम के साथ मिक्स करने के बाद चम्मच की मदद से उसे स्लाइटली प्रेस करेंगे और फिर ढक्कन लगाकर उसे एक दिन यानी कि 24 घंटे तक रखेंगे। अब एक भगोनी में मैंने वन फोर्थ कप यानी कि 60 एम एल जितना मूंगफली का तेल लेकर उसे अच्छे से गर्म करने के लिए रखा है। तेल में से धुआँ निकले तब तक हमें उसे गर्म करना है। फिर गैस बंद करके तेल को मिनिमम तीन से चार घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा होने देना है। किसी भी प्रकार के अचार में आप तेल को गर्म करके फिर ठंडा करके ऐड करोगे तो वो प्रिजर्वेटिव का काम करता है। मूंगफली की तेल की जगह पर आप मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों के तेल का भी उपयोग कर सकते हैं। अब एक दिन के बाद आम को हम चेक करेंगे।
नमक आम में मिक्स होने के कारण आम के अंदर जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर यानी कि खट्टा रस है वो सब सेपरेट हुआ है और आम के टुकड़े भी पहले से सॉफ्ट हो गए हैं। मसाले में एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। कम तीखा खाना पसंद करते हो तो देगी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। थ्री फोर टीस्पून हम काला नमक और एक चम्मच हम स्ट्रॉन्ग हींग ऐड करेंगे। ये हींग वाला अचार है, इसलिए हींग का उपयोग आप अधिक मात्रा में करें। फिर जो तेल गरम करके हमने ठंडा करके रखा था वो उसमें ऐड करके सभी मसाले और तेल को हमें अच्छे से मिला लेना है। नमक डालने के बाद जो आम में से मॉइस्चर सेपरेट हुआ था उसे हमें निकालना नहीं है, उसे एज it is ही आम में रखना है, यानी कि अचार में उसे रखना है, ताकि वो भी प्रिजर्वेटिव का काम करेगा और अचार काफ़ी टेस्टी तैयार होगा। सब कुछ अच्छे से मिलाकर उसे स्लाइटली प्रेस करके फिर से ढक्कन लगाकर एक दिन तक रहने देंगे। यानी कि यह अचार को बनाने में टोटल दो दिन का समय लगता है। दूसरे दिन सुबह हम चेक करेंगे तो देखते ही खाने का मन करे वैसा बहुत ही टेस्टी और चटपटा आम का हींग वाला अचार बनकर तैयार है। आप इसे किसी भी प्रकार के Paratha, Roti या Thepla के साथ सर्व कर सकते हैं और पूरे एक साल तक हम इसे रेफ्रिजरेटर में airtight glass jar में स्टोर कर सकते हैं। तो आप भी ये रेसिपी घर पर ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए हो तो उसे सब्सक्राइब करके बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें। Thanks for watching this video.